नमस्कार दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक बहुत ही उपयोगी जानकारी। दोस्तों, आप Unacademy india के लार्जेस्ट लर्निंग प्लेटफॉर्म पर घर बैठे india के टॉप educator के माध्यम से आप यूपी स्टेट के सभी एग्जाम की तैयारी UPSSSC, UPPSC, UP SI, pre mains एक ही फीस में यहाँ पर तैयारी कर सकते हैं। साथ साथ यहाँ पर बिल्कुल फ्री वाली क्लासेस भी हैं। पहले आप फ्री वाली क्लासेस का एक्सपीरियंस लीजिए, आपको लगता है कि हमारे लिए उपयोगी है तो आप पेड क्लासेस भी ले सकते हैं, जहाँ पर ये रेफरल कोड है DEEPAKLIVE, जिसका एंटर करने पर आपको 10% का discount मिलेगा। ज़्यादा जानकारी के लिए वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक करें, वहाँ पर मेरी प्रोफाइल का लिंक है, जहाँ पर मेरी फ्री वाली क्लासेस भी हैं, क्लासेस जरूर देखिए। चलिए आज की वीडियो में आगे बढ़ते हैं। दोस्तों फिर से हाजिर है एक ज़बरदस्त ग्रामीण जानकारी का मॉक टेस्ट लेकर। डेली हम आपको ग्रामीण जानकारी लेखपाल भर्ती राजस्व चकबंदी के लिए हम यहाँ पर तैयारी करा रहे हैं। साथ साथ जीएस और हिंदी की भी डिमांड है, आप लोग को कल से जीएस हिंदी की वीडियोस भी आपको प्रोवाइड कराई जाएगी। तो बहुत ही चुने हुए प्रश्नों को हम यहाँ पर लेकर आ रहे हैं और जितने भी छात्र यहाँ पर हमारे हैं, पहले तो आप लोग वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, वीडियो पसंद आएगी तो। इसके बाद आप चैनल पर नए हैं तो शेयर और सब्सक्राइब जरूर करिएगा। देखिए, पहला प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है, पके हुए अंगूरों में होता है। तो दोस्तों आज का जो ये टॉपिक है, मॉक टेस्ट है, पूरी तरीके से एग्रीकल्चर पर आधारित है, क्योंकि खेती किसानी से ही प्रश्न आपके आएंगे और बहुत ही चुने हुए प्रश्न जो आने की पूरी पूरी संभावना है आपके एग्जाम में। पके हुए अंगूरों में होता है दोस्तों, क्या होता है? ग्लूकोज होता है। ध्यान रखेंगे, पके हुए अंगूरों में ग्लूकोज होता है। बहुत से छात्र यहाँ पर फ्रैक्टोज समझ रहे होंगे, लेकिन इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी, ग्लूकोज। दूसरे प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, अल्फाफा क्या है? अल्फाफा जबरदस्त प्रश्न है, विभिन्न एग्जामों में आए हुए क्वेश्चन है जो कि आपके ग्रामीण जानकारी से इंपॉर्टेंट प्रश्न जहाँ से बनते हैं। अल्फाफा दोस्तों एक प्रकार की क्या होती है? ये घास होती है, इसका ध्यान रखेंगे। तीसरा प्रश्न देखते हैं, रोज सेंटेड प्रजाति किस फसल से संबंधित है? तो दोस्तों खेती किसानी में फसलों में होने वाले रोग, फसलों की प्रजातियां और किस प्रकार से उर्वरक, कीटनाशक, ठीक है, यहाँ से प्रश्न बनते हैं। सभी प्रकार के प्रश्नों की हम प्रैक्टिस कराएंगे। रेगुलर चैनल को दे-, आ, बने रहिए और जो भी वीडियोज आती है टाइमली उसको देखते रहिएगा। नोटि-, ऑल नोटिफिकेशन प्रेस दबा लीजिए आप लोग बटन। यहाँ पर देखिए रोज सेंटेंस दोस्तों ये लीची की प्रजाति है, ठीक है, किसकी एक प्रजाति है दोस्तों? लीची की प्रजाति है। नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न यहाँ पर देखते हैं, निम्नलिखित में से किस सब्जी में सर्वाधिक कैल्शियम तत्व पाया जाता है? तो दोस्तों दिए गए ऑप्शन में देखा जाए तो जिस सब्जी में सबसे ज़्यादा सब्जी में कैल्शियम तत्व पाया जाएगा वह है आपकी मेथी, ठीक है, ध्यान रखेंगे, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। अगला प्रश्न देखते हैं, सर्वाधिक विटामिन ए किसमें पाया जाता है? सर्वाधिक विटामिन ए दिए गए फलों में से दोस्तों अगर जिसमें सही जवाब होगा वह है आपका पके हुए आम के फल में। और आपको मैं बता दूं कि इसकी पीडीएफ विद आंसर आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप और चैनल पर प्रोवाइड कर दी जाएगी। इसके पहले की जो वीडियोज़ हैं कुछ पीडीएफ आप लोग को दी जा रही हैं और जल्दी सभी पीडीएफ आप लोग को मिल जाएंगी। तो चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करने के साथ साथ आप नीचे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ जाइए, जहां पर हर लेटेस्ट अपडेट और वीडियोज़ जो भी होती है आपको प्रोवाइड कराई जाती है पीडीएफ से, ठीक है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, कुफरी किस फसल की किस्म है? चलिए भाई बताइए कुफरी। तो मैंने कहा कि फसलों के किस्म, उनकी प्रजातियाँ, उनमें होने वाले रोग, यहाँ से संबंधित प्रश्न आएंगे। तो दोस्तों कुफरी आपका है आलू से है, ठीक है। कुफरी किस फसल की किस्म है? आलू है। अगला प्रश्न देखते हैं, चाय का जन्म स्थान कहाँ पर है? ठीक है, तो दोस्तों चाय के जन्म स्थान की अगर हम बात करें तो चाय का जन्म स्थान चीन है, ठीक है। और चीन चाय के उत्पादन में नंबर वन पर है। देन हमारा भारत का स्थान आता है चाय के उत्पादन में, ठीक है। तो यहाँ पर चाय का जन्म स्थान कहाँ पर है? चीन है। फसलों के जन्म स्थान से भी प्रश्न बनेंगे आपके। स्टेरिलाइजेशन प्रक्रिया अपनाते हैं। स्टेरिलाइजेशन प्रक्रिया किस में अपनाया जाएगा? क्या वो फलों में अपनाते हैं, सब्जियों में, फूलों में या बागानी फसलों में? सही जवाब है दोस्तों स्टेरिलाइजेशन प्रक्रिया जो आपकी अपनाई जाती है, स्टेरिलाइजेशन, ये आपकी सब्जियों में अपनाई जाती है, ठीक है, सब्जियों में है। अगला प्रश्न देखते हैं, कैंकर रोग किस फल की चिंताजनक समस्या है? तो फलों में लगने वाले रोगों से भी प्रश्न बनेंगे। कैंकर रोग की दोस्तों अगर हम बात करें तो ये क्या है आपका? नींबू, नींबू लाइम है आपका, ठीक है। नींबू रोग की एक समस्या है, नींबू का ये रोग है, कैंकर रोग है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, रूटेसी किस फल का कुल है? ठीक है दोस्तों, रूटेसी, तो देखिए फलों के कुल से भी प्रश्न आएंगे आपके। रूटेसी की बात करते हैं तो ये आपका कमरख है। अब बहुत से छात्र सोच रहे होंगे कि ये कमरख कौन सा फल है, तो चलिए मैं आपको उसकी फ़ोटो दिखा देता हूँ, फ़ोटो से आप पहचान जाएंगे कमरख किसे कहते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं, देखिए ये है कमरख, ये कमरख का फल है, कमरख जिसे कहा जाता है, जिसको स्टार फ्रूट भी कहा जाता है। ये खट्टा होता है, आई थिंक अब आप समझ गए होंगे कि हाँ इसको हमने देखा है, ठीक है। स्टार फ्रूट बोला जाता है और हिंदी में कमरख कहा जाता है, स्वाद में खट्टा होता है, ठीक है। तो ये रुटेसी कुल का है। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न दोस्तों आप सभी के सामने, निम्नलिखित में से कौन सी खरीफ फसल नहीं है? तो जो दोस्तों ऋतु, ऋतु आधारित फसलें होती हैं, रबी, खरीफ, जायद, यहाँ से भी आपके प्रश्न बनेंगे। तो यहाँ पर अगर देखें खरीफ की फसल नहीं है दोस्तों, ये सरसों है। सरसों क्या है? रबी की फसल है। और रबी की फसल दोस्तों अक्टूबर नवंबर में बोई जाती है और मार्च अप्रैल में काट ली जाती है। इसी प्रकार से अगर हम खरीफ की बात करें तो जून जुलाई में बोया जाता है, नवंबर दिसंबर में काटा जाता है। जायद आपका ये आपका जो बोया जाता है जून जुलाई और गर्मियों में अगस्त में, जिसमें खीरा ककड़ी है। और बेसिकली अगर हम देखें रबी की फसलों में तो गेहूं, जौ, चना, मटर, आपका सरसों हो गया, राई, तंबाकू, इस प्रकार से हैं। खरीफ की फसल की बात करते हैं तो खरीफ में अगर आप देख सकते हैं कि धान, बाजरा, मक्का, कपास, मूंगफली, शक्कर, ये सभी मेन मेन है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी सही होगा। आगे बढ़ते हैं, बाथरूम फल है। चलिए भाई यहाँ पर बताइए बाथरूम फल क्या होगा? बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ये एग्जाम में आया था। देखिए बाथरूम फल आम को कहा जाता है, इस बात को ध्यान रखेंगे। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। सेब का कौन सा भाग खाया जाता है? चलिए भाई फलों से प्रश्न यहाँ पर बनेंगे। सेब का कौन सा हिस्सा हम खाते हैं? सही जवाब है दोस्तों यहाँ पर गुद्देदार पुष्पासन। क्या हो जाएगा सही जवाब? ऑप्शन नंबर ए, ध्यान रखेंगे।
फलों में अधिकतर कौन सी शर्करा पाई जाती है? तो दोस्तों फलों में अगर हम शर्करा की बात करते हैं, ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पूछा भी जा चुका है और बहुत बार एग्जाम में आता है। फलों में जो शर्करा पाई जाती है दोस्तों उसे कहा जाता है फ्रैक्टोज। क्या कहेंगे? फ्रैक्टोज कहेंगे। अगला प्रश्न है, कैल्शियम कार्बाइड रसायन निम्न में से कौन सी गैस निकालता है? तो जो कार्बाइड होता है दोस्तों, जो फलों को पकाने के लिए जो होता है, तो उसमें देखिए जो गैस निकलती है ये है आपकी एसिटाइलिन गैस, ठीक है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, यहाँ पर देखिए, भारत में सार्वजनिक वितरण प्रणाली की शुरुआत कब की गई? सार्वजनिक वितरण प्रणाली पीडीएस, जिसमें आपका पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम कह सकते हैं, आ, कम मूल्य पर अनाज वितरण का, जिससे आप राशन आ, देख सकते हैं, राशन कार्ड बनता है, ये सारी चीज़ें। तो इसकी जो शुरुआत की गई दोस्तों 1964 में की गई थी, ध्यान रखेंगे 1964 में। अगला प्रश्न देखते हैं, चलिए ज़बरदस्त प्रश्न है, जैसा कि मैंने आपको बताया कि फसल और उससे संबंधित रोगों से प्रश्न बनेंगे। कौन सा सुमेलित नहीं है? देखिए यहाँ पर फसल है और उससे संबंधित रोग दिए गए, गेहूँ में गेहूँसा, आलू में पिछैती झुलसा, बाजरा में अरगट, गन्ना में बुकनी। तो ये वाला देखिए आपका ऑप्शन नंबर डी सुमेलित नहीं है। दोस्तों गन्ना में रेड रॉड लगता है जिसको लाल सड़ांध कहते हैं, जबकि बुकनी रोग आपका क्या है भाई? मटर में लगता है, मटर, ध्यान रखेंगे, बुकनी रोग मटर में लगता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। फेलेरिस माइनर किस फसल का खरपतवार है? फेलेरिस माइनर, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि क्वेश्चन का जो लेवल है, किस प्रकार से प्रश्नों को मैं फिल्टर करके आप सभी के सामने ला रहा हूँ। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, साथ साथ चैनल पर नए चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, ठीक है। फेलेरिस माइनर किस फसल का खरपतवार है दोस्तों? ये गेहूँ का है। और एक और मैं यहाँ पर बता दूँ, इसको गेहूँ का मामा भी कहा जाता है। गेहूँ का मामा कौन सा है? फलेरिस माइनर, ठीक है, फेलेरिस माइनर। अगला प्रश्न है, चाय में प्याले नुमा पत्ती कपिंग टी रोग का कारक है। दोस्तों जो फसलों में रोग होते हैं उनसे प्रश्न बनेंगे। चाय में प्याले नुमा पत्ती का जो रोग का कारक है दोस्तों, ये आपका है सल्फर की कमी, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, मूंगफली में पोलीफली, ठीक है, का रोग उत्पन्न होता है। तो दोस्तों मूंगफली में जो पोलीफली का रोग उत्पन्न होता है वह होता है आपका कैल्शियम की कमी से, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न देखते हैं, किसान दिवस मनाया जाता है। तो भाई खेती किसानी संबंधित बात कर रहे हैं तो जो किसान है मेन व्यक्ति की बात भी करते हैं यहाँ पर, यहाँ से प्रश्न आएगा। किसान दिवस आपका मनाया जाता है 23 दिसंबर को, ध्यान रखेंगे, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न यहाँ पर देखते हैं, सरदार वल्लभ भाई पटेल कृषि विश्वविद्यालय अवस्थित है। तो जितने भी संस्थान हैं वहाँ से प्रश्न बनेंगे। तो सरदार वल्लभ भाई पटेल कृषि विश्वविद्यालय दोस्तों कहाँ पर है? जी हाँ, मेरठ में है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी करेक्ट होगा।
केंद्रीय उपोष्ण बागवानी संस्थान अवस्थित है। केंद्रीय उपोष्ण बागवानी संस्थान, सही जवाब है दोस्तों ये आपका लखनऊ में है। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, National Academy of Agricultural Research Management, ठीक है, नॉर्म इन शॉर्ट कहें तो ये कहाँ पर है? तो दोस्तों ये आपका है हैदराबाद में, ध्यान रखेंगे NARM, National Academy of Agricultural Research Management NARM, ये आपका हैदराबाद में है। अगला प्रश्न देखते हैं, चलिए यहाँ पर देखिए ये आखिरी प्रश्न है आज का, राष्ट्रीय सरसों अनुसंधान केंद्र स्थित है। बहुत ही ज़बरदस्त आप देख सकते हैं यहाँ पर प्रश्नों की श्रृंखला है, इसकी पीडीएफ लेना मत भूलिएगा। आप हमारे ग्रुप पर जुड़ जाइए, आपको पीडीएफ प्रोवाइड करा दी जाएगी। कुछ पीडीएफ मैंने लिंक भेजा है और भी जो भी पेंडिंग है वो भी आपको दे दी जाएगी। राष्ट्रीय सरसों अनुसंधान केंद्र कहाँ पर स्थित है? सही जवाब है दोस्तों भरतपुर, ठीक है, भरतपुर में सेवर एक जगह है, सेवर भरतपुर में है और 20 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे को इसकी स्थापना हुई थी। तो ये था आज का ग्रामीण जानकारी का मॉक टेस्ट। इस तरह से जीएस और हिंदी के भी आपको वीडियोस मिलेंगी कल से। तो अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो देखने के बहुत बहुत धन्यवाद और आपके कमेंट, क्वेरी, फीडबैक जरूर नीचे कमेंट बॉक्स में करिए। वीडियो कैसे लगी आपको, पढ़ते रहिए और हम क्वालिटी कंटेंट आप तक प्रोवाइड कराते रहेंगे। तो अभी के लिए इतना ही, थैंक यू.